नमस्कार, मैं पीसी जोशी न्यूरोथेरेपिस्ट। आज मैं आपको आपकी स्पाइन की जानकारी देने जा रहा हूँ, जिसमें मैं ये बताने जा रहा हूँ कि आपकी स्पाइन के हर एक वर्टिब्रा का क्या फंक्शन है। जैसे कि आपको शायद पता है या नहीं है, मुझे नहीं पता, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए, अगर आपके स्पाइन में प्रॉब्लम है तो आपके घुटनों में भी दर्द आ सकता है। आपका अगर पेट ठीक नहीं है तो भी आपको कमर दर्द आ सकता है। आपको किडनी में अगर दिक्कत है, यानी कि किडनी फंक्शन में दिक्कत है, तो भी आपको कमर दर्द आ सकती है। आपको कमर में झटका लग गया है तो आपके नीचे के स्पाइन से नीचे का एरिया जो है, यानी कि गर्दन कमर से नीचे का एरिया, उसमें तकलीफ़ हो सकती है। क्या आपको पता है कि आपको अगर गर्दन में चोट लग जाए तो आपके कंधे काम करने बंद हो सकते हैं या कम काम कर सकते हैं या उसमें कुछ दिक्कतें आ सकती है। तो ये सारी चीज़ें हैं स्पाइन से रिलेटेड, जिसके बारे में आज मैं आपको वीडियो बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा जो स्पाइन का एरिया है वो लगभग लगभग हमारे जो गर्दन का इलाका होता है, यानी कि गर्दन यानी कि जिसमें हमारी खोपड़ी टिकी होती है, उसमें हमारे सी वन से लेकर सी सेवन तक सात वर्टिब्रा होते हैं, जिसके अलग-अलग फंक्शन होते हैं। यानी कि सी वन जिसमें हमारी खोपड़ी टिकी रहती है और हमारी गर्दन ऐसे मूवमेंट करती है, यानी कि वो जिसमें जिस वर्टिब्रा पर टिका रहता है वो सी वन होता है, जिसे हम नॉर्मली भाषा में हम एटलस भी कह देते हैं। दूसरा जो इलाका होता है, यानी कि सी टू से लेकर सी सेवन तक, अगर इनमें कहीं दिक्कत आ गई तो आपकी हैंड की मूवमेंट अटक सकती है, आपको हैंड में प्रॉब्लम हो सकती है, आपको हाथों में झंझनाहट आ सकती है, हाथों के फंक्शन में प्रॉब्लम हो सकती है, सर्वाइकल की समस्या हो सकती है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा जब हम सी सेवन से नीचे की तरफ आते हैं, यानी कि टी वन से लेकर टी फाइव तक जब हम आते हैं, तो उसका फंक्शन होता है हमारे लंग्स को ब्लड सप्लाई करना। जब हमें अस्थमा होता है या कोई और चीज़ें होती हैं तो आपने देखा होगा किसी को सांस लेने में दिक्कत आ रही है तो वो क्या करता है, उसके बैक को यानी कि ऐसे ऐसे रबिंग करता है। जब रबिंग करता है तो वो चीज़ें वहाँ पे ब्लड सप्लाई करती हैं और उसको थोड़ा सा राहत मिल जाती है। इसके अलावा जब हम टी फाइव से नीचे की तरफ आते हैं, यानी कि T six, T seven, टी एट और टी नाइन यानी कि चार वर्टिब्रा जो हमारे नीचे की तरफ है, वो हमारे लीवर, गॉल ब्लैडर, स्प्लीन इन और पेनक्रियास, इन सारे लगभग लगभग हमारे लगभग लगभग हर एक चीज़ को, ऑर्गन को स्टिमुलेशन करता है, यानी कि वहाँ आपको ब्लड सप्लाई करता है। अगर इनमें से किसी भी वर्टिब्रा में दिक्कत आ गई तो वहाँ पे ब्लड सप्लाई रुक जाएगी और हमें तकलीफ आनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, इसके अलावा जब हम आ, किसी भी आ, ऐसा पेशेंट हो जिसको डायबिटीज़ हो, यानी कि उसको डायबिटीज़ है और सालों से है, तो हमारे टी एट प्रेस एक पॉइंट है जिससे हम प्रेस करते हैं और उसके थ्रू हम पेनक्रियाज को स्टिमुलेट करते हैं ताकि वो बराबर मात्रा में इंसुलिन बनाए, ताकि उसको शुगर ना हो। इसके अलावा जब हम नीचे की तरफ आते हैं टी नाइन के बाद टी टेन, टी इलेवन और टी ट्वेल्व, यानी कि ये चीज़ें जो हमारे पेट को स्टिमुलेशन करती है, यानी कि नीचे का इलाका पूरा स्टिमुलेट होता है, पूरे पेट में एच सी एल वगैरह यानी कि जूस वगैरह जो डाइजेस्टिव जूस होता है जिसके द्वारा हमारा पेट में खाना बनता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, इन सारी चीज़ों को स्टिमुलेट करता है। ठीक है, ये हमारा आ गया टी टेन से टी ट्वेल्व के बीच में। इसके बाद जब हम नीचे की तरफ आते हैं तो L one, L two, L three, L four, ये, ये सारी जो वर्टिब्रा हैं ये हमारी kidney को ब्लड सप्लाई करती हैं। जो kidney में जो ब्लड होता है वो वहाँ सप्लाई होता है, जिसके द्वारा हमारा kidney का फंक्शन प्रॉपर होता है। अगर ऐसा ना हो तो हमें उसमें भी दिक्कत आ सकती है। इसके बाद आता है हमारा एल फाइव एस वन, यानी कि एल फाइव एस वन से हमारी साइटिका नर्व जाती है और कभी-कभार झटके से या कोई वज़न उठाने से वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है। तो जिनको दिक्कतें हैं, यानी कि जो प्रॉब्लम में है, उनको ये चीज़ें हो सकती हैं। इसके बाद आता है जो S one, S two, S three, S four vertebra है, तो और एस फाइव, एस फाइव भी है इसमें शामिल, तो वो हमारे नीचे के जेनिटल ऑर्गन को स्टिमुलेशन करते हैं और हमारा जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उससे स्टिमुलेशन करते हैं, यानी कि उधर में ब्लड सप्लाई करते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, यूज़फुल लगी होगी और आपके काम भी आएगी, आपकी जानकारी बढ़ाएगी। इसी तरह की वीडियो लगातार बनाने के लिए मुझे प्रोत्साहित करते रहें और मेरा मार्गदर्शन भी करते रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपके खुद को, आपके परिचितों को, जिनको भी तकलीफ़ है वो न्यूरोथेरेपी को अपनाएं, क्योंकि ये सिम्टम पे काम नहीं करती है, सिस्टम पे काम करती है। यानी कि, और आप सोच रहे होंगे कि मेरा हाथ इतना <laughs> क्यों हिल रहा है, मेरा हाथ इसलिए हिल रहा है क्योंकि मेरा जो ट्राईपोड था वो थोड़ा सा ख़राब हो गया है, तो इस वजह से वो चीज़ें दिक्कत आनी शुरू हो गई थी उसमें। तो अब मैं एक नया ट्राईपोड देखूंगा और उसमें फिर इसे वीडियो शूट करूंगा। तो आशा करता हूँ आपको इतना समझ में आ गया हो, क्योंकि वीडियो हिलने का कारण ये था। तो ये मैक्सिमम जानकारी आप अधिकतम लोगों तक पहुँचाएँ, अधिक से अधिक लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और जो मैंने ये जानकारी दी है आप इसके माध्यम से अपनी बीमारियों का शमन भी करवा सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। धन्यवाद।